हेलो दोस्तो स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में तो आज इस वीडियो में हम हील वैल बी टोन ड्रॉप्स के बारे में बात करेंगे जो कि बच्चों को दी जाने वाली एक होमियोपैथिक दबा है और काफी अच्छी होमियोपैथिक मेडिसिन होती है दोस्तों ये बच्चों के लिए ये बच्चों के स्वास्थ के लिए एक बहतरीन दबा होती है गईस समझ लेते हैं इसका यूज क्या रहता है, कमपोजिशन क्या रहता है, किस तरह से डोस देनी होती है तो दोस्तों जब भी बच्चों में खाना नहीं पस्ता है यानि बच्चे जो खाना खाते हैं उनको डाइजेस्ट नहीं होता है बच्चों के पेट में दर्द होता है खाना खाने के माद में और इसके अलावा जो उनका स्वास्त है जो हैल्थ है वो improve नहीं हो रही है, स्वास्त नहीं बन रहा है तो उस समय ये काफी अच्छी medicine होती है इनके संपूर्ण स्वास्त के लिए काफी अच्छी होती है और बच्चों की जो मंद पाचन सकती होती है यानि जो digestion है वो काफी slow है खाना जो खाते हैं बच्चे डाइजेसन ठीक से नहीं होता है काफी सलो रहता है तो इसको दूर करती है दोस्तों इसके अलावा कुछ पेरिंट्स की सिकायत रहती है कि बच्चों को जब भी वो दूद देते हैं तो दूद को बच्चे पचा नहीं पाते हैं और दूद जो है पीने के बाद बच्चों का पेट खराब हो जाता है या फिर उल्टी कर देते हैं या फिर उनके पेट में दर्द रहता है लगतार दर्द बना रहता है बच्चे जो परिशान करते हैं तो ऐसी समस्या को ये ठीक करती है इस समस्या में भी काफी फाइदे मन्द होती है और जिन बचों के दान्त निकलने में लेट होता है मतलब जिनको बिलंब से दान्त निकलते हैं उनके दान्त निकलने में भी काफी यूज़फुल रहती है तो इस तरह से इसके जो बहुत सारे यूजिस हो जाते हैं दोस्तो खुराक की अगर हम बात कर लें तो एक माहा के अगर कोई बच्चा है तो उसको 5 मूदे दिन में 2-3 बार तक दी जा सकती है साथी दोस्तो अगर कोई 1-6 महीने का बच्चा है तो इसको 10 मूदे दिन में 3 बार सुवा दुपैर साम करके दे सकते हैं और साथी 6 मह से उपर का अगर बच्चा है तो उस समय उनको 20 मूदे दिन में 3 बार पानी के साथ या फिर चिकित सक की सलह से यानि कि डॉक्टर की सला से आप डॉक्टर की देखरेख में दे सकते हैं दोस्तो इस दवा की पैकिंग 30 ml और 60 ml दोनों में उपलब्ध है तो जब भी आप मेडिकल इस्टोर पर जाते हैं इसको देख लें इसको चेक कर लें और इसकी एकस्पारी डेट वगेरा भी जरूर देखें तो इससे क्या होगा गाईज आप एक अच्छी दवा लेकर आएंगे आप खराब दवा लाने से बच जाएंगे और आपके बच्चों को किसी तरह का नुकसान नहीं होगा तो दोस्तों ये थी आज की इस वीडियो में हील वैल बीट और ड्रॉप्स के वारे में जानकारी उमीद है आपको जरूर पसंद आएगी तो मिलेंगे फिर आपसे एक नई वीडियो में तब तक के लिए अपना ख्याल रखें